Hello friends, welcome to SEEKHSHA. So third lecture MCQs on current affairs and development issues का स्टार्ट करेंगे जल्दी से। दो लेक्चर्स ऑलरेडी देख चुके हैं। ओके, तो प्रोसेस वही रहेगा, दस क्वेश्चंस आएंगे आपके सामने, एक के बाद एक क्वेश्चन आएगा, उसको मैं समझाऊंगा आपको, क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा। आपने खुद से आंसर करने की पहले कोशिश करनी है, वीडियो को पॉज करके टाइम देना है खुद को, थर्टी सेकेंड्स, फिफ्टीन सेकेंड्स, जितना भी आपको टाइम चाहिए उस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए खुद से अटेम्प्ट करने की कोशिश करनी है। ठीक है, अगर स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर दो। ठीक है, एक पेपर लेकर के बैठा करो, उस पर स्किप लिखो, फिर लास्ट में देखो कि दस में से कितने क्वेश्चन सही हुए और कितने क्वेश्चंस गलत हुए। ठीक है, हर सही क्वेश्चन के लिए अपने आप को दो मार्क्स देना और हर गलत क्वेश्चन के लिए अपने आप को पॉइंट सिक्स सिक्स नेगेटिव देना, फाइनल स्कोर निकाल के कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। ठीक है, चलो पहला question. Alright, consider the following statements with respect to Sagarmala sea plane service. Sagarmala sea plane service अभी रिसेंटली न्यूज में था जनवरी मंथ में। ओके, तो इससे रिलेटेड स्टेटमेंट्स आपको कंसीडर करना है। सबसे पहले ये जो प्रोजेक्ट है ये एम करता है to connect Indian states, India के जो शहर है, with its neighbouring countries, neighbouring countries के साथ connectivity through sea plane service. Second statement कहता है कि सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड जो मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल के अंडर है, वो इस प्रोजेक्ट को यानी कि Sagarmala sea plane service project को इम्प्लीमेंट करेगी। आपको बताना है इन दोनों स्टेटमेंट्स में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, ऑप्शंस ये रहे आपके, one only, two only, both या नीदर। क्वेश्चंस मिक्स करेंगे, जो मैंने आपको प्रोसेस बताया, स्टेटमेंट बेस्ड वाले भी देखेंगे, फैक्ट्स वाले भी देखेंगे, और जो स्टेटमेंट बेस्ड वाले होते हैं उनमें अपने आप फैक्ट्स भी कवर हो जाते हैं। ठीक है, तो आंसर इस केस में क्या होगा? आंसर होगा आपका ऑप्शन बी, टू ओनली। देखो पहला स्टेटमेंट गलत है। पहला स्टेटमेंट क्यों गलत है? क्योंकि अभी के लिए जो ये प्रोजेक्ट है ये सिर्फ और सिर्फ इंडियन स्टेट्स की कनेक्टिविटी के लिए है, इंडियन स्टेट्स ओनली। हम अभी किसी नेबरिंग कंट्री के साथ या किसी और कंट्री के साथ कनेक्टिविटी की बात नहीं कर रहे सी प्लेन सर्विसेज के थ्रू, इसी वजह से आपका पहला स्टेटमेंट गलत है। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड जो है वो इंप्लीमेंट करेगी इस प्रोजेक्ट को जो मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स के अंडर है। ठीक है, फिर भी एक बार सोल्यूशन देख लेते हैं। तो न्यूज में क्यों था? क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स ने ये प्रोसेस इनिशिएट किया है to you know commence the operations of sea plane services. अभी सिलेक्टेड रूट्स पे सी प्लेन सर्विसेज को ऑपरेट किया जाएगा और ये एक स्पेशल पर्पस व्हीकल फ्रेमवर्क के अंडर जो है एयरलाइन ऑपरेटर्स को इसके अंडर जो है प्रोजेक्ट दिए जाएंगे। ठीक है, जो प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन एंड इंप्लीमेंटेशन है वो सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड देखेगी, जैसे कि अभी हमने पीछे क्वेश्चन में भी देखा। करंटली सिर्फ इंडियन स्टेट्स को कनेक्ट करने की बात हो रही है एंड uh, ऐसी एक sea plane service already operation इसका स्टार्ट हो चुका है, वो है केवड़िया से साबरमती अहमदाबाद में। ठीक है, प्रधानमंत्री इसको इनॉग्रेट करने गए थे, इसीलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, पता होना चाहिए। इसके ऊपर भी सवाल पूछ सकते हैं कि where was the first sea plane service started its operation. So Kevadia और साबरमती के बीच में जो है ये सी प्लेन सर्विस स्टार्ट हुई है, ये आपको याद होना चाहिए। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक और क्वेश्चन देखते हैं, statement based. Consider the following statements.
Okay, it is the India's first indigenously produced medium range surface to air missile. Okay, defence news की बात हो रही है। It is a part of integrated guided missile development programme, nuclear capable missile है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सी मिसाइल्स जो आपके पास ऑप्शंस में है वो इन तीन कैटेगरीज को फुलफिल करती है, इन तीन क्राइटेरियाज को फुलफिल करती है। आकाश, अस्त्रा, ब्रह्मोस, हेलेना। देखो अगर इन मिसाइल्स के बारे में इंफॉर्मेशन है तभी आप इस क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी। और ये सारी मिसाइल्स के ऊपर क्वेश्चन आते रहते हैं, ठीक है, कभी ना कभी कुछ ना कुछ आता रहता है क्योंकि ये न्यूज़ में रहती हैं, हमेशा रहती हैं। कभी टेस्टिंग हो गई, कभी कुछ हो गया, कभी इंडक्शन हो गया, तो किसी ना किसी कारण से ये न्यूज़पेपर में या न्यूज़ की हाईलाइट्स में बने रहते हैं। आंसर इस केस में है आपका ऑप्शन ए, आकाश मिसाइल, ठीक है। ये तीनों जो फीचर्स गिवन है ये आकाश मिसाइल के हैं। एक बार आकाश मिसाइल को डिटेल में देख लेते हैं। तो it is the first indigenously produced medium range surface to air missile. देखो एक मिसाइल में क्या-क्या देखने वाला होता है। सबसे पहले तो सरफेस टू एयर मिसाइल है, मीडियम रेंज की है, ठीक है, ये चीज आपने देखनी है। इंडिजिनियसली प्रोड्यूस्ड है जो मीडियम रेंज और सरफेस टू एयर है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मल्टीपल टारगेट्स और मल्टीपल डायरेक्शंस में ये एंगेज कर सकती है। स्पीड इसकी 2.5 टाइम्स है साउंड स्पीड से, या इसको हम 2.5 मैक भी लिख देते हैं, ठीक है। तो स्पीड का भी एक आइडिया आपको होना चाहिए। And it can detect and destroy targets which are flying low, medium and high altitudes, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर मिसाइल सिस्टम है आकाश मिसाइल सिस्टम, ये हिंदुस्तान के 30 साल पुराने integrated guided missile development programme के अंडर बिल्ड की गई है। Integrated guided missile development programme के अंडर और भी मिसाइल्स बिल्ड की गई हैं, वो हैं आपकी नाग, अग्नि, त्रिशूल और पृथ्वी। ये पता होनी चाहिए। अच्छा, डायरेक्ट क्वेश्चन अगर मैं यहाँ पर बनाना चाहूँ, which among the following missile systems has been developed under the integrated guided missile development programme, मैं आपको ऑप्शन में दे दूंगा। ऑप्शन वन में कह, एक मैं कह दूंगा आकाश, एक मैं कह दूंगा नाग, एक मैं कह दूंगा अग्नि, एक मैं कह दूंगा ब्रह्मोस, ठीक है। तो और नीचे मैं ऑप्शंस दे दूंगा 1 2 3 4, 1 2 3, 1 ओनली, 2 ओनली, इस तरह से ऑप्शंस दे दूंगा। तो ब्रह्मोस तो नहीं है ना इसमें, तो ऑटोमेटिकली जिस ऑप्शन में 1 2 3 होगा वो आंसर हो जाएगा। तो ये भी याद होना चाहिए कि integrated guided missile development programme में आपकी 5 मिसाइल्स जो हैं वो आती हैं, नाग, अग्नि, त्रिशूल, पृथ्वी और आकाश, ठीक है जी। ये जो आपकी आकाश मिसाइल है ये न्यूक्लियर कैपेबल है and it can fly to at a maximum height of 18 kilometre. ये भी इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना, कई बार इसके ऊपर भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जो है वो पूछ लेंगे, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखेंगे। Okay, direct question, Monpa handmade paper industry is mainly based in which of the following states. ये मोनपा हैंडमेड पेपर इंडस्ट्री अभी न्यूज में आई थी, ठीक है, तो ये कौन सी स्टेट में बेस्ड है? असम, मणिपुर, मेघालय या फिर अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, अगर आपने न्यूज़ पढ़ी है, न्यूज़ को current affairs को फॉलो किया तभी आप इसको आंसर कर सकते हैं, नहीं तो आंसर करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। चलिए आंसर इस केस में क्या होगा? इस केस में आंसर होगा आपका option D, Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh is the correct answer. ठीक है, तो मोनपा हैंडमेड पेपर जो अराउंड थाउजेंड ईयर ओल्ड हेरिटेज है अरुणाचल प्रदेश की, तो it was losing its value. ठीक है, बहुत कम लोग एंगेज थे इस हैंडमेड पेपर इंडस्ट्री में और धीरे धीरे ये जो है खत्म होती जा रही थी। तो रिसेंटली जो आपका KVIC है, that is your Khadi and Village Industries Commission, इसने डिसाइड किया to revive this particular art form. Okay, now this what is this Monpa handmade paper industry? तो बेसिकली हैंडमेड पेपर बनाते हैं ये, और it is it has it is basically the integral part of the local custom and culture in Tawang, जिसको अब KVIC रिवाइव करने का कोशिश करेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fourth question, once again direct factual question. Which country is planning to launch world's first wood based satellite? Wood से बनी हुई सैटेलाइट कौन सा कंट्री जो है वो प्लान कर रहा है लॉन्च करने का बाय 2023? और क्यों ऐसा वुड बेस्ड सैटेलाइट लॉन्च करने की बातें हो रही हैं? क्योंकि हम अक्सर बात करते हैं स्पेस जंक की, इतनी सारी जो सैटेलाइट्स स्पेस में जा रही हैं, जब वो सैटेलाइट्स अपनी यूजफुलनेस खत्म हो जाती है, उनकी उनकी लाइफ खत्म हो जाती है, they just you know are moving in the space. Okay, एक वो जंक मटेरियल बन करके स्पेस में रिवॉल्व करते रहते हैं, जो एक बहुत बड़ा डेंजर बन जाते हैं, ठीक है, बाकी की जो ऑपरेशनल सैटेलाइट्स हैं उनके लिए। ऑलराइट, तो वुड बेस्ड सैटेलाइट बनाने की कौन बात कर रहा है? Options India, France, US, Japan. देखो मैंने स्पेस वाला क्वेश्चन पिछली क्लास में भी किया था, मैंने तब भी आपको कहा था कि जब भी स्पेस रिलेटेड कोई फर्स्ट आता है ना, तो सबसे पहले ज्यादातर ध्यान चाइना, यूएस या फिर बाद में रशिया, ठीक है, कोई भी साइंस से रिलेटेड या कोई ऐसी डेवलपमेंट है तो ज़्यादातर इन तीन कंट्रीज के ऊपर लोगों का ध्यान जाता है और ये इनमें से एक ना एक ऑप्शन में रहता ही रहता है, ठीक है। जैसे अभी यहाँ पर यूएसए ऑप्शन है, तो जिन बच, जिस बच्चे ने नहीं पढ़ा वो कहेगा यार नासा ही बना रहा होगा, ऐसा काम तो नासा ही कर सकता है, ठीक है। तो ये धोखा नहीं रखना है अपने साथ, मैंने पहले भी बताया था। अब इस केस में आंसर क्या है? जापान, ठीक है, यहाँ पर आंसर क्या है? जापान होगा। Japan first wood based space satellite बनाने की बात कर रहा है बाय 2023। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे। Fifth question, which of the following statements about light house projects is are correct? ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट आपको बताना है। लाइट हाउस प्रोजेक्ट ये भी न्यूज में था, नरेंद्र मोदी ने ये पर्टिकुलर प्रोजेक्ट जो है लॉन्च किया था। सो, पहला स्टेटमेंट कहता है कि light house project has been launched in India as a part of United Nations Human Settlement Programme. United Nations Human Settlement Programme का पार्ट है। स्टेटमेंट टू कहता है कि under the project the houses will be constructed in the capital cities of Jharkhand, Uttar Pradesh, Assam and Gujarat. पांच स्टेट्स के यहाँ पर नाम गिवन है, आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, one only, two only, both या फिर डी नीदर। ओके, तो आंसर यहाँ पर क्या होगा? आंसर आपका यहाँ पर है डी नीदर, दोनों स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट हैं। पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट क्यों है? क्योंकि इंडिया में लॉन्च तो हुआ है पर ये United Nations human settlement programme का पार्ट नहीं है। ठीक है, तो आंसर एक बार देख लेते हैं। सो ये किसका पार्ट है? This is the part of global housing technology challenge India initiative, okay, not the United Nations human settlement programme. और ये सिक्स साइट्स पे जो है लॉन्च किया गया है through, uh, video conferencing by the prime minister. Statement one incorrect क्यों हो गया है? क्योंकि United Nations human settlement programme नहीं है, ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज है। ऑलराइट, अब ये जो सिक्स एल एच पीज हैं, ये हर एल एच पी में अराउंड थाउजेंड हाउसेज होंगे जिनमें physical and social infrastructure facilities जो है वो कंस्ट्रक्ट की जाएगी। और ये छह जगहों पर होगा। वो छह जगह कौन सी हैं? इंदौर मध्य प्रदेश, राजकोट गुजरात, चेन्नई तमिलनाडु, रांची झारखंड एंड अगरतला, अगरतला त्रिपुरा एंड लखनऊ उत्तर प्रदेश। तो वहां पर अपने ऑप्शंस में त्रिपुरा गिवन नहीं था, इसीलिए जो स्टेटमेंट है वो गलत हो गया। झारखंड था, उत्तर प्रदेश था, अच्छा असम भी नहीं है देखो, ठीक है, असम इसमें नहीं है तो असम भी था, इसीलिए वो गलत हो गया, तो इसीलिए सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गया। ये छह जगह है, एक ब्रीफ आइडिया होना चाहिए कि कहां पर ये एलएचपी प्रोजेक्ट जो है, आ रहा है। इंदौर मध्य प्रदेश, मतलब आप स्टेट याद कर लो क्योंकि स्टेट की कैपिटल सिटी है, तो मध्य प्रदेश की कैपिटल है हमें पता है इंदौर, गुजरात की राजकोट, तमिलनाडु की चेन्नई, झारखंड की रांची, त्रिपुरा की अगरतला एंड उत्तर प्रदेश की लखनऊ। तो छह स्टेट्स याद कर लो, मध्य प्रदेश, गुजरात, तमिलनाडु, झारखंड, त्रिपुरा एंड उत्तर प्रदेश, अपने आप याद हो जाएगा। ठीक है, अब ये जो यहाँ पर हाउसेस कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे अंडर दिस एलएचपी प्रोजेक्ट, ये क्या होगा? This project will basically you know showing the, this project will, this houses will be made using the six distinct shortlisted innovative technologies. Innovative technologies को यूज किया जाएगा मास हाउसिंग के लिए, ताकि जो, uh, हाउसेज हैं they are more economical, they are more sustainable, उनकी क्वालिटी हाई हो और ड्यूरेबिलिटी ज्यादा हो, ठीक है, as compare to the conventional brick and mortar construction. तो ये इस प्रोजेक्ट का एजेंडा है। ऑलराइट, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से, ये भी काफी ज्यादा न्यूज में था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following statements are correct with respect to trans fat? पहला क्वेश्चन, पहला स्टेटमेंट कहता है कि ये मेजर कंट्रीब्यूटर है to the rise in non communicable diseases in India. Non communicable diseases कौन से हो जाते हैं? आपके कार्डियोवेस्कुलर डिजीजेस, जैसे आपके हार्ट डिजीजेस, डायबिटीज, ये सारे क्या है? नॉन कम्युनिकेबल हैं। Second, in India the amount of trans fatty acids in oils and fats to 3% for 2021 and 2% by 2022 from the current permissible limit of 5%. Okay, यहाँ पर, अ, ये स्टेटमेंट थोड़ा सा अनक्लियर है, सो यहाँ पर आप इसको इस तरह से समझिए।
India aims to, India aims to reduce the amount of trans fatty acids in oils and fats to 3% for 2021 and 2% by 2022 from current permissible limit of 5%। ठीक है, ये दो स्टेटमेंट्स हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ठीक है, चलिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन सी। तो ट्रांस फैटी एसिड्स के बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले ट्रांस फैट जो होता है एक फूड ऑक्सिन होता है जो आपके पार्शियली हाइड्रोजेनेटेड वेजिटेबल ऑयल्स और बेक्ड और फ्राइड फूड में होता है। ठीक है, एंड ट्रांस फैट और ट्रांस फैटी एसिड्स ये एक फॉर्म ऑफ अनसेचुरेटेड फैट होता है एंड ये नेचुरल और आर्टिफिशियल फॉर्म्स दोनों में विजिबल होता है। देखो ये सारी की सारी स्टेटमेंट्स ना इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, क्वेश्चन में वो पूछ लेगा। ट्रांसफैट ये आपका साइंस का पार्ट भी बन जाएगा अगर वो स्पेसिफिकली ट्रांसफैट के ऊपर करंट को हटा करके सिर्फ ट्रांसफैट के ऊपर क्वेश्चन पूछेगा तो वो आपका स्टैटिक General Science का पार्ट भी बन जाएगा। तो ट्रांसफैट वो स्टेटमेंट दे देगा कि ट्रांसफैट और trans fatty acids are only in the artificial form और are only in the natural form, इस तरह से वो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन देकर के आपको कंफ्यूज कर सकता है। ठीक है, उसके बाद trans fats also contribute to insulin resistance, thus जो है आपका डायबिटीज के रिस्क जो है वो बढ़ जाता है और हार्ट डिजीजेस भी जो है वो बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही था, कम्युनिक, नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेस से कंट्रीब्यूटर है। सेकंड स्टेटमेंट जो है वो भी बिल्कुल सही है और इस एस्पेक्ट में जो आपका रोल प्ले करता है वो है food safety and standards authority of India. So FSSAI ने अभी रिसेंटली अमेंडमेंट किया है अपने food safety and standard prohibition and restriction on sale, ठीक है, इसमें अमेंडमेंट किया है एफएसएसएआई ने। और अकॉर्डिंग टू दिस एफएसएसएआई ने क्या बोला है कि अभी करंटली हमारे यहाँ पर 5% जो है फैटी एसिड्स का क्वांटिटी जो है वो अप्रूव्ड है। ठीक है, तो इसको 3% तक लेकर जाना है कंपनीज को 2021 तक एंड अल्टीमेटली 2% तक लेकर के जाना है 2022 तक। ठीक है, तो ये याद होना चाहिए 3% 2021 तक एंड 2% 2022 तक, क्योंकि ये डायरेक्टली पूछा जा सकता है। ऑलराइट, सो ये जो रिवाइज रेगुलेशंस हैं ये सब पर लगेंगी, जो भी ट्रांसफैट, जिन भी प्रोडक्ट्स में ट्रांसफैट यूज होता है, चाहे वो एडिबल रिफाइंड ऑयल है, वनस्पति है, ठीक है, मैर्गरीन है, बेकरी शॉर्टनिंग्स है, जिन भी चीज़ों में ये ट्रांस फैटी एसिड यूज होते हैं उनको ये यूज करना पड़ेगा 3% 2021 तक एंड 2% 2022 तक जो है उनको लेकर के आना है। अभी 5% है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन। ऑलराइट, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च पैड स्कीम जो है वो लॉन्च की है to provide employment opportunities for youth coming from child care institutions of the state?
चलो स्टेट बताना है आपने। Option A Bihar, option B Kerala, option C Madhya Pradesh और ऑप्शन डी राजस्थान। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च पैड स्कीम को लॉन्च किया है? बताइए आंसर क्या होगा इस केस में। ठीक है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन है। So the answer here will be option C. Option C will be the correct answer. Option C will be the correct answer. Madhya Pradesh, Madhya Pradesh में ये पर्टिकुलर स्कीम जो है वो लॉन्च की गई है। ओके, अब देखो क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता था। अभी मैंने यहाँ पर आपसे स्टेट पूछ लिया, मैं ये ये भी क्वेश्चन इस तरह से भी फॉर्म कर सकता था कि एमपी यानी कि Madhya Pradesh launched launch pad scheme. ठीक है, मैंने आपको बता दिया कि मध्य प्रदेश ने लॉन्च पैड स्कीम लॉन्च की है। The aim of the scheme is, the aim of the scheme is, अभी मैंने आपको क्वेश्चन में एम गिवन है कि भाई एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करनी है यूथ को जो चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस से बाहर आ रहे हैं। ठीक है, जो भी ऑर्फन किड्स या चाइल्ड केयर इंस्टीट्यूशंस में जो बच्चे थे, जब वो 18 इयर्स से अबव हो जाएंगे तो उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करनी है। अभी मैंने आपको रीजन बताया था क्वेश्चन में कि किस लिए स्कीम लॉन्च की गई है, पर मैं ये भी कर सकता था कि मैं आपसे पूछ लेता कि किस एजेंडा के लिए ये लॉन्च की गई है। मैं चार आपको एरियाज दे देता, फार्मर प्रोटेक्शन, ये वो, वुमेन प्रोटेक्शन, इस तरह से मैं आपको ऑप्शंस दे देता और answer ultimately child care institution से जो यूथ आ रहे हैं उनको employment opportunities will be the correct answer. ठीक है, तो एक बार एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Women and child development department MP ने ये लॉन्च पैड स्कीम जो है शुरू किया है। एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाएंगी बोथ बॉयज एंड गर्ल्स। ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, कई बार वो स्टेटमेंट में लिख देगा ओनली फॉर द गर्ल्स और ओनली फॉर द बॉयज, तो दोनों बॉयज एंड गर्ल्स के लिए है। ठीक है, तो जो boys and girls they are coming out of the institutional supervision of child care institutions of the state of MP और जिन्होंने 18 साल कंप्लीट कर लिए हैं उनको एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाएंगी। इसके लिए क्या किया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो इन यूथ को स्पेस भी प्रोवाइड करेगी ताकि वो कोई अपना छोटा मोटा जो है काम सेटअप कर सकें, जैसे coffee shop, stationery, photocopy, computer typing, DTP work, तो इन सब चीज़ों के लिए उनको वर्किंग स्पेस भी प्रोवाइड की जाएगी। ओके, चलिए एट्थ क्वेश्चन देखेंगे, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, Current Affairs में uh, रहता है ये वाला पार्ट भी। Consider the following statements regarding bound rates और बाउंड टैरिफ। बाउंड रेट और बाउंड टैरिफ से रिलेटेड आपको दो स्टेटमेंट्स गिवन है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि bound rate is the maximum rate of duty, tariff और tax you can say that can be imposed by the importing country on the imported commodity. जो कंट्री इंपोर्ट कर रही है उस वो कंट्री जो गुड इंपोर्ट किया जा रहा है उस पर मैक्सिमम टैरिफ जो लगा सकती है वो उसको कहेंगे bounding rate. Bound rate agreed for an commodity at WTO is same for all the members of WTO। तो अगर एक कमोडिटी के लिए बाउंड रेट WTO में फिक्स कर दिया गया तो वो सारी कमोडिटीज के लिए से, वो सारी कंट्रीज के लिए सेम रहेगा। ठीक है, जैसे राइस के लिए अगर बाउंड रेट फिक्स कर दिया पांच परसेंट, ठीक है, तो सारे देश अगर वो इंपोर्ट कर रहे हैं राइस को तो वो पांच परसेंट से ज्यादा कस्टम जो है ये रेट ऑफ ड्यूटी है वो नहीं लगा सकते। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। अब देखो इस केस, इस केस में जो सही आंसर रहेगा वो रहेगा आपका ऑप्शन ए, वन ओनली, ठीक है, one only will be the correct answer. क्यों? पहला स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है, बाउंड रेट जो है वो मैक्सिमम रेट ऑफ ड्यूटी होता है जो कोई भी कंट्री इंपोज कर सकती है इंपोर्टेड कमोडिटी पे, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल इंडिया है, इंडिया ने कह दिया कि यार अगर मैं टेलीविजन इंपोर्ट कर रहा हूँ, ठीक है, इंडिया में टेलीविजन अगर मैं इंपोर्ट कर रहा हूँ तो मैं टेलीविजन के लिए इंपोर्ट रेट इंडिया ने सेट कर दिया आठ परसेंट। तो इंडिया जो है जब टेलीविजन इंपोर्ट होगा तो इंडिया कस्टम ड्यूटी लेता है, ठीक है, टैक्स लगाता है, इंपोर्ट ड्यूटी लेता है, तो आठ परसेंट से ज्यादा नहीं ले सकता जो बाउंड रेट सेट कर दिया। और ये बाउंड रेट हम डब्ल्यूटीओ को बताएंगे कि हाँ हम आठ परसेंट का बाउंड रेट सेट कर रहे हैं, हम इससे कम कर सकते हैं चार परसेंट, पांच परसेंट, छह परसेंट, दो परसेंट, पर हम इससे ज्यादा नहीं कर सकते। दूसरा स्टेटमेंट जो कह रहा है कि bound rate agreed for an commodity at WTO is same, ये गलत है क्योंकि वो सेम नहीं होता। हर कंट्री अपना बाउंड रेट खुद सेट करती है, ठीक है, और वो डब्ल्यूटीओ को फिर जो है बताती है। पर ये ऐसा नहीं है कि डब्ल्यूटीओ की मीटिंग में एक बार रेट सेट हो गया और सारी कंट्रीज को मानना पड़ेगा, ये नहीं होता है, ठीक है जी। तो ये एक्सप्लेनेशन मैंने आपको दे दी है यहाँ पर। और ये न्यूज़ में इसीलिए रहता है क्योंकि रेट्स वगैरह को फिक्स करने की बातें जो है डब्ल्यूटीओ में चलती रहती है, कभी ना कभी न्यूज़ में आता रहता है, तो इसीलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके लिए। चलिए ओके, नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। Once again statement based question है। Satyameva Jayate was adopted as the national motto of India on 26 January 1950। Satyameva Jayate को national motto of India adopt किया गया 26 जनवरी 1950 को। मुंडका उपनिषद से लिया गया है। देवनागरी स्क्रिप्ट में ये आपको लायन कैपिटल ऑफ अशोका के बेस पे लिखा हुआ मिलेगा। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये करंट अफेयर में कैसे आ गया। ये क्वेश्चन मैंने नहीं बनाया, लेट मी बी ट्रू, इसको मैंने डायरेक्टली इंटरनेट से पिकअप किया है, मेरी नज़र पड़ गई थी। देखिए मैं आपको अभी क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मैं ये क्लेम नहीं करता हूँ कि सारे के सारे क्वेश्चंस मैं खुद से फ्रेम करता हूँ। मैं बहुत सारे सोर्सेज से रेफरेंस लेता हूँ, ठीक है, और मुझे कई ऐसी वेबसाइट्स हैं बहुत अच्छा काम कर रही हैं जो मुझे अच्छे क्वेश्चन अगर वहाँ पर मिल जाते हैं तो मैं वहाँ से रेफरेंस लेके क्वेश्चन कहीं एक आधा पिक कर लेता हूँ, ठीक है। तो कभी ऐसा मत सोचना कहीं कोई क्वेश्चन दिख जाए ऑनलाइन और आपको सर ये तो आपने कॉपी पेस्ट कर लिया, बिल्कुल कई चीज़ें कॉपी पेस्ट की जाती हैं, ठीक है। चलिए कंटेंट प्रोवाइड कराने के लिए मेरा एफर्ट ये रहता है कि मैं आपको बहुत सारे ढेर में से बेस्ट प्रोवाइड कराने की कोशिश करूं। कुछ चीज़ें खुद बनानी पड़ती हैं, कुछ चीज़ें इंटरनेट पे अवेलेबल होती हैं, कई एक्सप्लेनेशंस भी इंटरनेट से लेनी पड़ती हैं, ठीक है। Everything can not be typed, okay, फिर वो बहुत टाइम लग जाएगा दस क्वेश्चन बनाने के अंदर, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन मुझे ऑनलाइन दिखा था और मुझे अच्छा लगा क्वेश्चन, तो हिस्ट्री का पार्ट भी आप इसको कंसीडर कर सकते हो, ठीक है, और करंट से कैसे इसको रिलेट किया गया है वो बहुत खूबसूरत चीज है। तो आंसर इस केस में आपका ऑप्शन डी जो है करेक्ट आंसर रहेगा। तो सत्यमेव जयते की बात क्यों, क्वेश्चन इसके ऊपर क्यों फ्रेम किया गया, तो केरला गवर्नमेंट ने अभी एक डिजिटल मीडिया लिटरेसी प्रोग्राम शुरू किया है जिसका नाम है सत्यमेव जयते, ठीक है, Satyameva Jayate which is truth alone triumphs, ठीक है, सत्य ही हमेशा जीतेगा। और ये जो डिजिटल मीडिया लिटरेसी प्रोग्राम है ये बेसिकली केरला ने शुरू किया है ताकि फेक न्यूज का जो मेनेस है उससे फाइट किया जा सके। अब देखो डायरेक्टली यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जा सकता था, फैक्चुअल क्वेश्चन जो पूछा जा सकता था कि which state government has started a digital media literacy program called Satyameva Jayate, ठीक है, ये सीधा सवाल पूछ लिया जाता और इसमें ऑप्शंस दे देते, तीन स्टेट्स नॉर्थ इंडिया की देते और एक स्टेट साउथ इंडिया की देते। साउथ इंडिया की स्टेट जो है वो आप सबसे पहले एलिमिनेट करते, वो साइकी बना हुआ है कि सत्यमेव जयते जो है वो नहीं यूज करेंगे, ऐसा बहुत लोगों में साइकी बना हुआ है, समझ रहे हो, अगर नहीं पढ़ा हुआ तो इसीलिए यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है। तो सत्यमेव जयते के बारे में फिर एडिशनल इंफॉर्मेशन है, मुंडू का उपनिषद से ये लिया गया है इसीलिए करेक्ट है। स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट वन भी करेक्ट है। आफ्टर इंडिपेंडेंस सत्यमेव जयते को नेशनल मोटो ऑफ इंडिया जो है सिलेक्ट किया गया था ऑन 26 जनवरी 1950। देवनागरी स्क्रिप्ट में ये आपको जो इंडियन एम्बलम है that is the lion capital of Ashoka, उसके बेस पे आपको इंस्क्राइब मिलेगा, तो स्टेटमेंट वन भी करेक्ट है। उसके अलावा जो आपका एम्बलम है और जो ये वर्ड है सत्यमेव जयते, ये आपको इंडियन करेंसी पे भी मिलेगा, हर इंडियन करेंसी पे, और जो भी इंडिया के नेशनल डॉक्यूमेंट्स हैं उनके ऊपर भी आपको मिलता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपको बना करके वो पूछ सकते हैं। ऑलराइट, चलिए, okay, now the last question of this particular lecture, where did the two day Asian water bird census 2020 commence on January 2021? Asian water bird census 2020 कौन सी स्टेट में हुआ था? तमिलनाडु, नागालैंड, सिक्किम, आंध्र प्रदेश। फैक्चुअल क्वेश्चन है, आता है या नहीं आता है वाली चीज होती है इनमें, दोराहे कोई नहीं होते, ठीक है। तो आंसर यहां पर क्या होगा? आंसर होगा आपका ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश, ठीक है, Andhra Pradesh will be the right answer. चलिए, सो ऑलराइट गाइस, यहाँ पर हमारे 10 क्वेश्चंस जो हैं वो खत्म हो गए हैं। आई होप आप लोगों को मजा आया होगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। फिर भी कोई भी डाउट हो, कोई क्वेरी हो, कोई चीज़ लगा हो कि नहीं सर ये गलत है, गलत बताइए आपने, उसको कमेंट सेक्शन में आप डिसेंटली जो है लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी की प्लेलिस्ट आपकी स्क्रीन के ऊपर हैं एंड मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए all the best and bye bye.